रात का समय है, चारू तरफ अंधिरा ही अंधिरा है, गाउ में एक गरीब परिवार है, छोटे से मकान में एक मा चारपाई पर अपने दो बच्चों के साथ सो रही है, तभी हलका सा शोर हुआ, एक भेड़िया दस्तक देता है और सो रहे बच्चों में से एक को उठा कर ले जाता है, उस रात चांद की रोष्णी के बावजूद मकान में अंधिरा च्षा जाता है, दरसल भेड़िया उस बच्चे का शिकार कर उसकी जान ले लेता है ये कोई मन घणन्त कहानी नहीं बलकि उत्तरप्रदेश के बहराईच जिले की एक असल कहानी है तारीक चार अगस्त गाउं का नाम कॉलेला देर रात श्रीला देवी नाम की महिला अपने दो बच्चों के साथ सो रही थी परिवार गरीब है घर में दर्वाजा लगाने के पैसे नहीं तभी देर रात भेडिया आया और बच्चे को उठा कर ले गया बच्चे की मा ने लोकली टीम को उस रात का पूरा सीन बताया जो हम आपको सुनाते हैं कि घरना होए थी दू बजे रात में इस चार पाई का जहां चार पाई करी हैं तो तीन मिला रहने मंतर वो दू बच्चे जो ने बच्चा लईगा है और हम एक छोट वालव रहा है परा स्वावत है और हम देन जने रहने तो पाच्छन पाच्छे हम कह हार दादा लईगा क बेड़ी आप यहां प्रिडियों ने हमला किया है वहां वहां प्रशासन अब स्ट्रीट लाइट लगवा रहा है गाउं के घरों में दर्वाजे लगवाए जा रहे हैं पर खौफ अब भी ज्वायज है क्योंकि इन आदम खोर भेडियों ने सिर्फ एक नहीं बलकि साथ जाने ली है ग्रामीनों की आखों में डर है लोग अब भी देर रात तक पहरा दे रहे हैं ताकि भेडियों के हमले स बचा आफ कर सके पला लगा है जब गतना होई गहा है क्योंकि तीन चार दो दुवाज बढ़ाए लगवाए लगवाए गये हैं और पला त्यारा पहले आए रहे हैं पाट परस्वाए हैं अटारा पला लाए इदर राजव के बाद में लाग हैं बिदाय के बाद में इससे पहले प्रशासन ने कैमरे में कुल 6 भेडियों को कैद किया था जिसमें से हाल ही में 29 अगस्त को चौथा भेडिया पकड़ा गया बाकी दो की तलाश अब भी जारी है सर्च ऑपरेशन तीज हो चुका है पांच किलोमीटर की रेंज में भेडियों को डूंडा जा रह हाहे इससे भेडियों की आतंक पर लगाम लगाई ज़ा सकीगी लोकली टीम के लिए बहराई चुसे बिन्नू बालमिकी की रिपोर्ट